नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। कर्मचारी चयन आयोग द्वारा केंद्रीय सशस्त्र सैनिक बलों में कांस्टेबल के पदों पर भर्ती निकाली गई है। यह भर्ती BSF, CISF, CRPF, SSB, ITBP समेत कई विभागों में आई है, जहां छब्बीस हजार एक सौ छियालीस पदों को भरा जाएगा। इनमें बीएसएफ के 6174 पदों पर, सीआईएसएफ के 11025 पदों पर, सीआरपीएफ के तीन हज़ार तीन सौ सैंतीस पदों पर, एसएसबी के 635 पदों पर, आईटीबीपी के तीन हज़ार एक सौ नवासी पदों पर, एआर के एक हज़ार चार सौ नब्बे पदों पर और एसएसएफ के दो सौ छियानवे पदों पर भर्ती की जाएगी। आवेदन करने की अंतिम तारीख 31 दिसंबर 2023 है। आवेदन करने के लिए इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट ssc.nic.in पर जा सकते हैं। यदि इसके आवेदन शुल्क की बात करें तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वर्ग के उम्मीदवारों को सौ रुपये देने होंगे। वहीं अन्य सभी आरक्षित वर्ग के उम्मीदवारों से किसी प्रकार के आवेदन शुल्क नहीं लिए जाएंगे। आइए अब जानते हैं कि SSC gd constable के पदों पर आवेदन करने वाले उम्मीदवारों के शैक्षणिक योग्यता के बारे में। आवेदन करने वाले उम्मीदवारों की शैक्षणिक योग्यता किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से दसवीं पास होना जरूरी है। यदि उम्मीदवारों की आयु सीमा की बात करें तो न्यूनतम उम्र 1 जनवरी 2024 तक 18 वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम उम्र 23 वर्ष होनी चाहिए। हालांकि आरक्षित वर्ग के उम्मीदवारों को इसमें उम्र सीमा में छूट के प्रावधान मिले हैं। सरकारी मानदंड के अनुसार इन्हें छूट दिए जाएंगे। अधिक जानकारी के लिए आप इसके नोटिफिकेशन को देख सकते हैं। इसका लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। उम्मीदवारों का चयन कंप्यूटर आधारित परीक्षा के आधार पर होगा। कंप्यूटर आधारित यह परीक्षा हिंदी और अंग्रेजी समेत तेरह क्षेत्रीय भाषाओं में ली जाएंगी, जिनमें आसामी, बंगाली, गुजराती, कन्नड़, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, ओरिया, पंजाबी, तमिल, तेलुगु और उर्दू शामिल है। कंप्यूटर आधारित परीक्षा के बाद उम्मीदवारों को शारीरिक मानक के परीक्षण, शारीरिक दक्षता परीक्षा, मेडिकल टेस्ट और दस्तावेज सत्यापन की प्रक्रिया से गुजरना होगा। चलिए अब आखिर में हम बात करते हैं आवेदन प्रक्रिया के बारे में। इसके लिए उम्मीदवारों को आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। आधिकारिक वेबसाइट हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप चाहें तो यहाँ से भी डायरेक्ट जा सकते हैं। यहाँ आने के बाद आपको होम पेज पर लेटेस्ट नोटिस का लिंक मिलेगा। यहाँ पर आपको SSC constable GD in BSF, CISF, ITBP, CRPF, NCB, SSF, Assami rifles recruitment 2023 apply online form के लिंक पर क्लिक करना होगा। यहाँ मांगे गए डिटेल्स को देकर रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूरी कर लें। रजिस्ट्रेशन के बाद एप्लीकेशन फॉर्म भर लें और ऑनलाइन माध्यम से भुगतान करें। आवेदन की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। ध्यान रहे कि आवेदन करने से पहले विभाग द्वारा जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर पढ़ें। अंत में आवेदन पूरी होने के बाद प्रिंट आउट निकालना ना भूलें, क्योंकि भविष्य में इसकी जरूरत पड़ सकती है। आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।